और अब भबासे कबरे जहां दुकान पर समान लेने गई दो बच्चियां गायब तो दो बच्चियां गायब हो गई है सुवार की शाम से लापता हुई थी बच्चियां साथ साल और 14 साल की बच्चियां हुई लापता आदमपूर पठार में पडोस की दुकान पर समान ले गई थी बच्चियां आपको बता दे कि बच्चियों की तलाश में जुटी बिलखिरिया पुलिस बड़ी खबर इस समय की बड़ी जानकारी के साथ जहां दो बच्चियां गाइब हो गई है बच्चियों की तलाश में पुलिस आला की अब जुट गई है ये बच्चियां कैसे गाइब हुई है उसको लेकर के अब जानक परताल की जा रही है तो दुकान पर समान लेने गई थी बच्चियां और तब से ही बच्चियां अपने घर नहीं लोटी है वापस जिसके बाद इस पूरे मामले की लेकर के पुलिस में F.I.R दर्ज कर आए गई पिलहाल पुलिस पूरे मामले की जानक परताल में जुट गई है तो सुमवार से ही बच्ची गाइब है साथ साल और चौदा साल की बच्ची दोनों ही बच्चियां गाया बताये जा रहे हैं तो दोनों ही समान लेने के लिए घर से निकली थी और चॉसमान दोनों यहां तो कि अभी साथ साल और चौदान साथ साल की बच्चियां की उम्र बताई जारे हैं एक बच्ची की जो उम्र है वह रेहे साथ साल की आगा भाद संपले कर दो करके आसपाथ फरी छोली psychology बुपाल सही लगे बिलक्रिया गाओं का ये मामला है आदमपूर से दो बच्चिया जो है कल शाम से लापता है सौमाद की साम को पास कही दुकान में समान लेने किराने की दुकान में समान लेने दो बच्चिया गएं थी दोनों बच्चियों की जो उम्र है वो साथ सान और चौदा सान है बिलक्रिया पुलिस जो है इस पूरे मामले की तलाशी में जुटी हुई है परोस के लोगों से पुस्ताच की जा रही है इसके साथ ही परोसियों का ये कहना है कि कई परोसी ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि हमने बच्चिया नहीं देखी है लेकिन अभी फिलाल जो है पुलिस मुस्तेदी के ताथ सिसी टीवी कैमरे भी जो हाईवे है क्योंकि रैसें रोड का ये हाईवे है रैसें रोड में ये गाउं पड़ता है दोनों बच्चियों की तराश की जा रही है कि आखिरकर दोनों बच्चियां जब किराने की दुकान में सामान लेने शाम को पहुँची तो उसके बाद अचानक से कहां लापता हो गई दोनों बच्चियों के जो है फोटो यहां पर जारी किये गए है और यह निवीदन लोगों से किया गए है अगर दोनों बच्चियों की जैसे ही चानकारी मिलती है ततका लोग से बिलकरियत अने पुलिस को सूचना दी जाए कुलबुशन आप से ये भी जाना चाहेंगे कि क्या जो बच्चियों है उनके माता पिता से कोई बात हुई है अभी माता पिता ने जैसे ही एक घंटे के तक जो है बच्चियों घर में नहीं आई उसके बाद उनोंने जब गाओं में तलाशी शुरू की कि बच्चिया किरकर गई कहां लोग से पूछा जब लोगों को भी इस बात की तैनकारी नहीं लगी तो ततका लूप से उनोंने फिलकरियत आने कि अंतरगर जो है अपनी शिकायत दर्ज कराई और पुलिस के साथ जो है बच्चियों की तलाश में जूटी है हलागि माता पिता का यही कहना है कि दोनों बच्चिया पास की दुकान में समान लेने गई थी लेकिन उसके बाद उन बच्चियों का कुछ पता नहीं है जिसके बाद दोनों बच्चियों की तलाशी के लिए बिलकरियत आने में शिकायत दर्ज कराई है अब ही फिलाल गार्मीनों के साथ जो है पुलिस बच्चियों की तलाश में जूटी हुई है अब ऐसे किसे साबने आते हुई नजर आ रहे हैं कि बच्चिया गायब हो रही है इसके पीछे क्या बड़ी वज़े देखनों को मिल रही है के साथ ही आपसे ये भी जाना चाहेंगे कि क्या बच्चियों ने समान लिया था दुकानदार से कोई पुस्ताच हुई है उसने क्या कुछ कहा है दिखिए अभी बहुती बच्ची हैं क्योंकि ग्रामीन छेत्रों में साथ और चौदा साल की बच्चियां है और सबी से पुलिस मुस्तेरी से पुस्ताच कर रही है क्योंकि यहां पर जो बच्चीयों के लापता होने के पाद जो घटना घ्रम को कैसे रोका जाए इसलिए सकती से जो है पुलिस के दोरा पुस्ताच की जाती है चाहे वो ग्रामेन वासी हो या पिर दुकानधार हो क्योंकि जब बच्ची घर से निकलती है उसके बाद जिस तरीके से वारदाते अंजाम होती है उन घटनाओं को रोकने के लिए पुलिस अपना सकत कदम उठाती है अभी फिलाल सभी से पुस्ताच की जा रही है बच्चीयों की तलास में पुलिस के जो अधिकारी है वो जुटे हुए जीकल बुशनिस पूरी जौन कारे के लिए बहुत बहुत शुक्री आपका